जय महाकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel extra knowledge in Hindi में। मैं आज आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। मेरा आज का जो वीडियो है military college of telecommunication engineering Mhow MP में आप लोग की काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकली हुई थी। Stenographer, LDC, lab assistant, lab attendant, draftsman, civilian, motor driver, cook, सफाई वाला और फेंटसमैन की आप लोग की वैकेंसी थी। वैकेंसी के आप लोग के यहाँ पे ऑफलाइन अप्लाई हुए थे। छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस आप लोग की लास्ट डेट थी और आप लोग के एडमिट कार्ड भी यहाँ पे आने शुरू हो चुके हैं। जी हाँ, कुछ पोस्टों के लिए टायर वन एग्जाम है, कुछ पोस्टों के लिए दो एग्जाम है, कुछ पोस्टों के लिए दो एग्जाम के साथ साथ आप लोग का स्किल टेस्ट भी होने वाला है। तो पूरी जानकारी मैं आप लोग को अपने इस वीडियो में देने वाला हूँ, आप लोग की एडमिट कार्ड की और इसके अलावा आप लोग के सिलेबस की, जाना कैसे है, पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोग को मेरे इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो आप लोग लास्ट तक देखेंगे। यदि आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया है और एडमिट कार्ड आप लोग के आ गए हैं या फिर आने वाले हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग देखेंगे military college of telecommunication engineering Mhow MP का जो है आप लोग का ये नोटिफिकेशन है, ठीक है, नोटिफिकेशन आप लोग का है। यहाँ पे आप लोग की वैकेंसी जो निकली हुई थी, इसमें आप लोग का ऑफलाइन आप लोगों ने फॉर्म भेजा था रजिस्टर्ड और स्पीड पोस्ट से, जो कि आप लोग का military college telecommunication engineering Mhow MP ही आप लोगों ने सेंड किया था। वैकेंसी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की वैकेंसी थी, एलडीसी क्लर्क की, लैब असिस्टेंट की, लैब अटेंडेंट की, ड्राफ्टमैन की, सिविलियन मोटर ड्राइवर की आप लोग की वैकेंसी थी। लोअर डिवीजन क्लर्क की काफ़ी अच्छी वैकेंसी थी, चौदह वैकेंसी आप लोग की लोअर डिवीजन क्लर्क की थी। इसके अलावा कुक की सात वैकेंसी थी, सफाई वाला की छः थी, फेंटिंग्समैन की दो थी। टोटल थर्टी सेवन वैकेंसी आप लोग की निकल के आती। तो आप लोग भी याद कीजिए, आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया है नहीं किया। यदि किया है तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए रहने वाला है, क्योंकि अभी मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। जी हाँ, आप लोग देख सकते हैं यही वो थंबनेल है जो मैंने आप लोग को वीडियो प्रोवाइड किया था। सफाई वाला, एलडीसी, कुक, ड्राइवर की आप लोग की छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट थी। फॉर्म भरने की जानकारी, रिक्रूटमेंट की जानकारी, पूरी जानकारी मैंने आप लोग को प्रोवाइड कराई थी। तो आप लोग के इस प्रकार के मैसेज कई बच्चों के आए हैं, कई बच्चों के आ रहे हैं। यहाँ पे आर्मी पब्लिक स्कूल में तेरह मार्च को बुलाया गया है एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। इसके अलावा बहुत से बच्चों के अब एडमिट कार्ड आने भी शुरू हो गए हैं। चलिए वन बाय वन पूरी जानकारी आप लोग को मैं प्रोवाइड करता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देखेंगे ये है आप लोग का एडमिट कार्ड, ठीक है। ये राजस्थान के कोई स्टूडेंट हैं जिनका रोल नंबर वगैरह सब कुछ दिया गया, इनका कॉल लेटर आया है और एड्रेस इनका जो military college of telecommunication engineering Mhow MP ही इन्हें जाना है, ध्यान रखिएगा। तो कॉल लेटर जो है इनको सेंड किया गया है टायर वन एग्ज़ाम के लिए फॉर the post of सफाई वाला। जी हाँ, इनकी सफाई वाला की पोस्ट है और टायर वन एग्ज़ाम इनका होने वाला है। यहाँ पे इनके दो एग्ज़ाम होंगे, टायर वन और टायर टू। जी हाँ, मैं अभी आप लोग को डिटेल देने वाला हूँ। तो इनको एम टी एस सफाई वाला के लिए बुलाया गया है। इसमें आप इनको जो रिपोर्टिंग करनी है तेरह मार्च दो हज़ार बाईस को, रिपोर्टिंग टाइम तीन बजे से साढ़े चार का जो है, साढ़े चार बजे गेट क्लोजिंग हो जाएगी, ठीक है। Army public school mall road MP Mhow में इनको जो है रिपोर्टिंग करनी है।
तो तीन बजे आप लोग को पहुंच जाना है, रिपोर्टिंग कर देना है। साढ़े चार बजे आप लोग का गेट बंद हो जाएगा। उसके बाद आप लोग का जो भी रिटर्न एग्जाम होने वाला है। टायर वन के लिए आप लोग का एडमिट कार्ड आया, जी हाँ बिल्कुल माइंड में नोट कर लीजिए, टायर वन का आप लोग का एडमिट कार्ड आया है। और आप लोग को ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके जाने हैं, जैसे कि आप लोग का कॉल लेटर हो गया, यानी कि इसे आप लोग एडमिट कार्ड बोलिए, ठीक है। और एक आईडी प्रूफ आप लोग ज़रूर रख लेंगे, आधार हो, पैन कार्ड हो या फिर ड्राइविंग वगैरह, ठीक है, कोई सा भी हो। इसके अलावा ब्लू ब्लैक बॉल पेन आप लोग ज़रूर रख लेंगे, क्लिप बोर्ड आप लोग रख लेंगे। और मैरिड फीमेल कैंडिडेट हैं तो affidavit in case of change of, यदि आप लोगों ने नाम चेंज किया है तो आप लोग को उसका सर्टिफिकेट रखना पड़ेगा। इसके अलावा आप लोगों को फोर्थ में यहाँ पे बताया गया है कि यदि आप लोगों ने मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, जी हाँ, आप लोगों ने civilian motor driver, cook, lab attendant, सफाई वाला, फैंटिक्समैन, ड्राफ्टमैन, कंप्यूटर ऑपरेटर, मल्टीपल पोस्ट के लिए आप लोगों ने यदि यहाँ पे अप्लाई किया है तो आप लोग को call letter, admit card above trade आप लोग को प्रोड्यूस करना पड़ेगा। एग्जामिनेशन के समय आप लोग को लेके जाना पड़ेगा। यदि आप लोगों ने एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, सभी के एडमिट कार्ड आप लोग के आ गए हैं तो सभी एडमिट कार्ड आप लोग लेके जाएंगे। और वहाँ पे आप लोग को प्रियोरिटी देनी पड़ेगी कि यदि आप लोग के मीन्स आप लोग के नंबर अच्छे आते हैं तो आप लोग किस पोस्ट को, किस ट्रेड को आप लोग प्रियोरिटी दे रहे हैं कि मुझे इसमें सिलेक्शन लेना है, और उसी के एडमिट कार्ड का जो रोल नंबर है वो आप लोग लिखेंगे आंसर शीट पे, ध्यान रखिएगा। यदि एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई किया है और सभी के एडमिट कार्ड आपके आ गए हैं तो उसी का नंबर लिखेंगे आप लोग जिसको आप लोग प्रियोरिटी दे रहे हैं, जिसमें आप लोग पहले सिलेक्शन लेना चाह रहे हैं। इसके अलावा कोई आप लोग जो है अदर चीज़ें लेके नहीं जाएंगे एग्जामिनेशन सेंटर पे, ठीक है, इसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहेगी। आ, और इसके अलावा आप लोग जो है कैरी ट्रांसपोर्ट ट्रांस ट्रांसप्लांट बोतल और हैंड सैनिटाइज़र यदि ज़रूरत है तो आप लोग लेके जाएंगे। और डू नॉट प्रोड्यूस रिक्वायर्ड, यदि आप लोग डॉक्यूमेंट वगैरह लेके नहीं जाएंगे तो आप लोग को यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। जो आप लोग को बताया गया है एडमिट कार्ड वगैरह और आधार कार्ड आईडी वगैरह आप लोग ज़रूर रख लेंगे, ठीक है। और किसी भी प्रकार के आप लोग गलत उसमें पाए जाते हैं तो आप लोग को कैंडिडेचर यहाँ पे टर्मिनेट कर दी जाएगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ध्यान से आप लोग जाएंगे, आराम से एग्ज़ाम देंगे, कोई किसी प्रकार की आप लोग गलती मिस्टेक वगैरह नहीं करेंगे। एडमिट कार्ड, आईडी प्रूफ वगैरह जो मैंने बताया वो चीज़ें ले लेंगे, एग्जामिनेशन अच्छे से आप लोग देंगे। और इसके अलावा आप लोग को बताया गया है आप लोग एक दिन पहले एडवांस में जा सकते हैं एंड सेंटर वगैरह देख सकते हैं यदि आप लोग दूर से हैं, ऐसा इनका कहना है, ठीक है। और मैं अपना अपना पूरा अरेंजमेंट करके आप लोग जाएंगे, जो भी बोर्डिंग लोडिंग रहने का, खाने का, पीने का, जो भी आप लोग का अरेंजमेंट खुद का होगा, ठीक है। और कोविड के गाइडलाइन का आप लोग पालन करेंगे। एम सी टी मऊ। तो इस प्रकार से ये आप लोग का एडमिट कार्ड है, कुछ इसमें खास नहीं, आप लोग को जो बताया गया वो चीज़ें आप लोग ले लेंगे, कॉल लेटर वगैरह, एडमिट कार्ड, ठीक है, आईडी प्रूफ और बेल ब्लैक बॉल पेन या ब्लू बॉल पेन। इसके अलावा यदि आप लोग मैरिड फीमेल हैं तो आप लोग सर्टिफिकेट, एफिडेविट वगैरह जो भी है, आप लोग का नाम चेंज किया है तो वो आपका सर्टिफिकेट आप लोग ले लेंगे। सभी एडमिट कार्ड आप लोग ले लेंगे। और जो यदि कई एडमिट कार्ड आप लोग के आए हैं तो वहाँ पे प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, उसी का नंबर आप लोग लिखेंगे, ठीक है। ये आप लोग का हो गया एडमिट कार्ड की जानकारी 13 मार्च 2022 को यहाँ पे एग्ज़ाम है, ठीक है। इसी प्रकार से और भी कई स्टूडेंट हैं जिनके मेरे पास एडमिट कार्ड आए हैं, काफ़ी बच्चों के एडमिट कार्ड आए हैं जो मेरे इस चैनल से जुड़े हुए हैं। और इसमें आप लोग देखेंगे इनका भी 13 मार्च का है और सफाई वाला एमटीएस की ही पोस्ट है इनकी, ठीक है। बाकी की डिटेल सेम है, कुछ इसमें अलग बताने की अब ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा नेक्स्ट एडमिट कार्ड है, इनका भी, ये भी राजस्थान से ही है, इनका भी एमटीएस सफाई वाला का ही है। 13 मार्च को ही एग्जाम है, 3 बजे रिपोर्टिंग का ही इनको कहा गया है, ठीक है। और भी कई एडमिट कार्ड हैं मेरे पास, काफ़ी बच्चों के एडमिट कार्ड आए हैं। जी हाँ, काफ़ी बच्चों के एडमिट कार्ड आए हैं। इनका जो है, इनका कुक का है, जी हाँ, इनका कुक का है, तो कुक की डिटेल यहाँ पे ले लेते हैं। कुक में क्या कुछ अलग दिया गया, उत्तर प्रदेश से हैं ये, रोल नंबर वगैरह दिया गया है, एड्रेस सेम रहने वाला है, आप लोग को कहीं अलग नहीं जाना है और 13 तारीख को ही रिपोर्टिंग करनी है। यदि आप लोगों ने सफाई और कुक दोनों में भरा है तो वहाँ पे आप लोग को, और दोनों ही एडमिट कार्ड आ गए हैं तो वहाँ पे आप लोग को प्रियोरिटी देनी पड़ेगी कि आप पहले किस में सिलेक्शन लेना चाहते हैं, उसी का रोल नंबर आप लोग लिखेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। रोल नंबर आप लोग का यहाँ पे दिया गया है। चलिए, ये चीज़ें आप लोग की हो गई क्योंकि 13 तारीख को ही आप लोग का एग्जाम है। रिपोर्टिंग इनका भी 3 बजे ही army public school mall road Mau में ही इनको जाना है। कॉल लेटर, एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ, बैल ब्लैक बाल और ब्लू बॉल पेन में से कोई एक रख लेंगे आप लोग। इसके अलावा मैरिड कैंडिडेट हैं आप लोग, फीमेल तो आप लोग यहाँ पे नाम चेंज किया है तो उसका सर्टिफिकेट या फिर एफिडेविट वगैरह लेके जाएंगे। इन्होंने भी यहाँ पे भी वही चीज़ें बताई हैं। यदि आप लोगों ने कई पोस्टों के लिए अप्लाई किया है, एडमिट कार्ड आप लोग का आया है, तो वहाँ पे आप लोग को डिसाइड करना पड़ेगा कि आप लोग किसको प्रियोरिटी दे रहे हैं, उसी का रोल नंबर आप लोग लिखेंगे। और इसके अलावा कोई अदर आइटम्स वगैरह आप लोग लेके नहीं जाएंगे। सारी जो भी आप लोग की देख रेख है वो आपको खुद ही करनी पड़ेगी, ठीक है। बोतल वगैरह आप लोग को ज़रूरत है तो आप लोग लेके जाएंगे, वाटर बोतल और सैनिटाइज़र वगैरह। और इसके अलावा एग्जामिनेशन से पहले आप लोग पहुंच जाएंगे ताकि आप लोग को सेंटर में पहुंचने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। कोविड के रूल्स का फॉलो करेंगे। तो कॉल लेटर सेम है, चाहे वो आप लोग का कुक का हो, सफाई वाला का हो, तो सभी के एडमिट कार्ड यहाँ पे आ रहे हैं। यदि आप लोगों ने अप्लाई किया है तो आप लोग का भी एडमिट कार्ड आने वाला होगा। अब बात आती है इसके सिलेबस की। जी हाँ, सिलेबस आप लोगों ने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। चलिए, इससे पहले मैं आप लोग को सिलेबस से पहले यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आप लोग आप लोग का जो एग्ज़ाम सेंटर है वो यहाँ पे MP army public school mall road Mau आप लोग का यहाँ पे रहने वाला। तो यहाँ के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, मैं आप लोग को बता दूँ, आप लोग इंदौर कहीं से भी हैं, आप लोग इंदौर जंक्शन आराम से पहुँच जाएंगे। बस ट्रेन वगैरह की आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं कि इंदौर जंक्शन आप लोग पहुँचिए, इंदौर एमपी आप लोग पहुँचिए। वहाँ से आप लोग का 23 से 24 किलोमीटर जो आप लोग का सेंटर है army public school mall road Mau पड़ेगा, ठीक है। या फिर आप लोग आसपास हैं, एमपी से ही हैं, तो और भी कई स्टेशन हैं आप लोग के, जैसे डॉक्टर अंबेडकर नगर या फिर राजेंद्र नगर वगैरह, ठीक है। तो आप लोग जा सकते हैं। बाकी आप लोग कहीं दूर से हैं, आप लोग इंदौर पहुंचिए। इंदौर के लिए आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी बस ट्रेन वगैरह की। वहाँ से इंदौर उतरने के बाद आप लोग का 23 से 24 किलोमीटर पड़ेगा और वहाँ पे आप लोग को साधन मिल जाएगा, ठीक है। ये आप लोग का मैंने एड्रेस बता दिया है, इंदौर एमपी पहुँचिए आप लोग।
आप लोग का एडमिट कार्ड आया है तो। तो वैकेंसी अच्छी थी, आप लोग देखेंगे यहाँ पे सभी पोस्टों की जानकारी दी थी मैंने। यदि सफाई वाला के लिए भरा है तो टेंथ पास होनी चाहिए थे, कुक के लिए भरा है तो टेंथ पास होने चाहिए थे, ठीक है। और भी ड्राइवर के लिए टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए था, अठारह से पच्चीस साल वगैरह, ये सब कुछ आप लोग को पता होगा। इसके अलावा स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखिए, रिटन एग्जाम जो होगा आप लोग का स्टेनो ग्रेड स्टेनो ग्रेड टू के लिए यहाँ पे ध्यान रखिए, tier one and skill test tier two आप लोग का होने वाला है। पहले रिटर्न एग्जाम होगा, रिटर्न एग्जाम क्लियर करने के बाद आप लोग को स्किल टेस्ट यानी कि टायर टू के लिए बुलाया जाएगा। यदि आप लोगों ने स्टेनोग्राफर के लिए भरा है तो रिटर्न एग्जाम आप लोग का हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। जो इंग्लिश का सब्जेक्ट है वो उसके क्वेश्चन आप लोग के इंग्लिश में आएंगे, बाकी हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। दो घंटे का पेपर होने वाला है, पचास क्वेश्चन रीजनिंग के होंगे, पचास क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के, पचास क्वेश्चन सौ क्वेश्चन इंग्लिश के होने वाले हैं। जी हाँ, दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के और दो घंटे का टाइम आप लोग को मिलने वाला। एक क्वेश्चन एक नंबर का होने वाला, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ यहाँ पे होने वाली, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो आप लोग जो है क्वालिफिकेशन, जो आप लोग यदि रिटर्न एग्जाम वगैरह क्लियर करते हैं, आप लोग को टायर टू यहाँ पे स्किल टेस्ट होने वाला है, ठीक है। आप लोगों को स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, यहाँ पे स्किल टेस्ट आप लोग देख लेंगे। इसके अलावा यदि आप लोग एलडीसी एलडीसी के लिए आप लोगों ने भरा है तो आप लोग का यहाँ पे रिटर्न एग्जाम टायर वन होने वाला है। इसके अलावा डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा टायर टू और टाइपिंग टेस्ट आप लोग का होगा। तो अभी एलडीसी का एडमिट कार्ड मेरे पास नहीं आया है, ठीक है। यदि एग्जाम होगा तो आप लोग को जरूर एडमिट कार्ड आएगा। इसमें आप लोग को रिटर्न एग्जाम सबसे पहले टायर वन होने वाला, इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा। पचहत्तर मिनट का आप लोग का यहाँ पे पेपर होने वाला है, ठीक है। और इंग्लिश के जो क्वेश्चन होंगे वो आप लोग के इंग्लिश के ही होने वाले हैं टायर वन में। जनरल रीजनिंग आएगी पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश पच्चीस, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पच्चीस, जनरल अवेयरनेस पच्चीस और एक क्वेश्चन दो मार्क्स का आप लोग का होने वाला है। यानी कि सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के होने वाले हैं। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग आप लोग की वन हाफ कर दी गई है, जी हाफ निगेटिव मार्किंग कर दी गई है, ध्यान रखिएगा। और पिछहत्तर मिनट का पेपर होगा, पिछहत्तर मिनट में आप लोग को सौ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं यहाँ पे। इसके अलावा आप लोग का डिस्क्रिप्टिव पेपर होने वाला है जो कि आप लोग का पेन और पेपर पे होगा, ठीक है। ये आप लोग का ओ एम आर बेस होगा, यानी कि आप लोग को गोले वगैरह लगाने होंगे, लेकिन डिस्क्रिप्टिव पेपर में आप लोग को राइटिंग में लिखना होगा, पेन पेन से पेपर पे आप लोग को लिखना पड़ेगा, ठीक है, जो कि सौ नंबर का होने वाला है। और इसमें आप लोगों को ड्यूरेशन दिया गया है वन आवर का, जी हाँ, वन आवर का यहाँ पे ड्यूरेशन दिया गया। तो आप लोग का पेपर वन टायर वन और टायर टू यहाँ पे होने वाला है, जिसमें कि आप लोग की एस से होगी दो सौ से दो सौ पचास वर्ड या फिर लेटर एप्लीकेशन वगैरह एक सौ पचास से दो सौ वर्ड आप लोग को लिखना होगा, ठीक है। क्वालिफाइंग मार्क्स जो है आप लोग के मिनिमम टायर टू के लिए तैंतीस परसेंट होने ही चाहिए। और परफॉर्मेंस जो है आप लोग की इंक्लूड की जाएगी, जो भी आप लोग का टायर टू के मार्क्स होंगे वो भी आप लोग के इंक्लूड किए जाएंगे, आप लोग की जो मेरिट बनेगी। और रिटर्न और इंग्लिश, हिंदी, हिंदी और इंग्लिश किसी में भी आप लोग यहाँ पे टायर टू दे सकते हैं। जो भी आप लोग का डिस्क्रिप्टिव पेपर है, एसे लेटर वगैरह, इसको हिंदी और इंग्लिश किसी में भी दे सकते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि आधा आप लोग हिंदी में लिखें आधा इंग्लिश में लिखें। तो हिंदी इंग्लिश में से किसी एक मीन्स लैंग्वेज में आप लोग जो है डिस्क्रिप्टिव पेपर दे सकते हैं। तो एलडीसी के लिए टायर वन और टायर टू आप लोग का होने वाला, tier one objective, tier two descriptive paper होगा।
टायर वन के लिए आप लोग की हाफ माइनस मार्किंग होने वाली, ठीक है, मैंने आप लोग क्लियर कर दिया। तो टायर वन टायर टू के बेस पे आप लोग को यदि लिस्ट में नाम आता है तो आप लोग को टायर थ्री यानी कि स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। स्किल टेस्ट इंग्लिश में पैंतीस वर्ड पर मिनट और हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट आप लोग का होगा और दस मिनट का आप लोग का यहाँ पे पैसेज होने वाला है। तो ये आप लोग का एलडीसी का हो गया। एलडीसी में आप लोग के तीन टायर हैं, ठीक है, टायर वन टायर टू आप लोग का रिटर्न से रिलेटेड है, क्लियर करने के बाद आप लोग को जो है स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद आप लोग की फाइनल मेरिट है। इसके अलावा सफाई वाला, जी हाँ, सफाई वाला और लैब अटेंडेंट के लिए बुला दूँ, यहाँ पे आप लोग का रिटर्न एग्जाम होने वाला है टायर टू ऑब्जेक्टिव टाइप और टायर टायर वन ऑब्जेक्टिव टाइप और टायर टू डिस्क्रिप्टिव टाइप। तो अभी आप लोग का जो एडमिट कार्ड आया है वो आप लोग का टायर वन के लिए आया है, आप लोग को यहाँ पे बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है। जी हाँ, आप लोग का यहाँ पे जो एडमिट कार्ड आया है आप लोग को tier one in the intimate application above provisional expert you are requested to appear in the tier one exam, ठीक है। टायर वन एग्जाम के लिए आप लोग का एडमिट कार्ड यहाँ पे आया गया है, जैसा कि इन्होंने एडमिट कार्ड पे दिया है। तो टायर वन में आप लोग का क्या होने वाला है, इसमें भी आप लोग को हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, लेकिन जो इंग्लिश का पेपर होगा वो आप लोग का इंग्लिश में ही रहने वाला। एक सौ बीस मिनट दो घंटे का आप लोग का यहाँ पे पेपर होने वाला है। और रीजनिंग पच्चीस क्वेश्चन, मैथ पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश पचास क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस पचास क्वेश्चन, यानी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन आप लोग के होने वाले हैं। डेढ़ सौ मार्क्स के दो घंटे का टाइम मिलने वाला है। दो घंटे में आप लोग को डेढ़ सौ क्वेश्चन करने हैं। माइनस मार्किंग है आप लोग की वन फोर, ध्यान रखिएगा माइनस मार्किंग वन फोर्थ और इंग्लिश के आप लोग के पचास क्वेश्चन मिलने वाले हैं। ये आप लोग का सफाई कर्मी का जो है सिलेबस है। इसके अलावा सफाई कर्मी के अलावा आप लोग का यदि लैब अटेंडेंट से हैं तो एम टी एस का, ठीक है। इसके अलावा आप लोग का टायर टू होने वाला है, जिसमें कि आप लोग का एसे लेटर इंग्लिश लैंग्वेज वगैरह एट्थ स्टैंडर्ड का आएगा, पचास मिनिमम मैक्सिमम पचास नंबर के होंगे और टोटल ड्यूरेशन आधे घंटे का, यानी आधे घंटे में आप लोग के पचास मार्क्स का जो भी चीज़ लिखवाया जाएगा, ठीक है। और कैंडिडेट जो शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे टायर टू, वो टायर वन के written exam, tier one clear होने के बाद आप लोग को टायर टू के लिए बुलाया जाएगा, शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ध्यान कीजिएगा, ठीक है। ये अभी आप लोग का एडमिट कार्ड टायर वन के लिए आया है और फाइनली जो है आप लोग का सिलेक्शन होने वाला है वो टायर वन, टायर वन के बेस पे आप लोग का होने वाला है। और subject to their meeting basic qualify standard in tier one, ठीक है। और क्वालिफाइंग आप लोगों को करना पड़ेगा। तो आप लोग का टायर वन अभी आप लोग का होने वाला है। इसके अलावा civilian motor driver, assistant lab technician, draftsman और फिटिंग्समैन कुक के लिए, ठीक है, कुक वालों को भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पे आप लोग का जो सिलेक्शन होने वाला रिटर्न और प्रैक्टिकल के बेस पे होने वाला। तो अभी आप लोग को रिटर्न एग्जाम के लिए बुलाया गया, रिटर्न के बाद आप लोग को स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जी हाँ, यहाँ पे आप लोग को बताया गया होगा intimate the provisional tier one exam. तो कुक वालों को भी टायर वन एग्जाम के लिए ही बुलाया गया है, तो कुक वाले भी तैयार रहेंगे। कुक का जो यहाँ पे रिटर्न एग्जाम होने वाला है वो यहाँ पे सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के होंगे, यानी रीजनिंग पच्चीस, मैथ पच्चीस, जनरल इंग्लिश पच्चीस, जनरल अवेयरनेस पच्चीस क्वेश्चन। एक क्वेश्चन एक नंबर का आप लोग का होने वाला है और नब्बे मिनट का आप लोग को टाइम मिलेगा, डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा। वन फोर्थ आप लोग की माइनस मार्किंग होने वाली है यदि आप लोगों ने कुक से अप्लाई किया था तो, ठीक है। तो आप लोग का रिटर्न एग्जाम है कुक वालों का। इसके बाद आप लोग को जो स्किल टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा यदि यहाँ पे आप लोग मेरिट में आ जाते हैं।
तो मैंने बता दिया सफाई कर्मी और दोनों का ही बता दिया है। सफाई कर्मी में टायर वन का एग्जाम है रिटर्न, उसके बाद आप लोग को टायर टू के लिए बुलाया जाएगा। इसके अलावा कुक के लिए टायर वन रिटर्न है और टायर टू में इनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो ये आप लोग की कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैंने बता दी हैं। इसके अलावा भी कोई जानकारी आप लोग को लेनी है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछिए, मैं आप लोगों को पूरी जानकारी दूंगा। और यदि आप लोगों को किसी अदर पोस्ट के लिए भी एडमिट कार्ड आने हैं तो बताइए, ताकि सभी स्टूडेंट्स को इसकी जानकारी लग सके। तो अभी मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा और चांस पे लिखूंगा, यदि चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन वाले बटन को जरूर दबाएं, ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग को लाते रहे। Thank you, see next time.